हेलो स्टूडेंट्स, क्लास टेंथ में mathematics में हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो है समांतर श्रेणियां, इन शॉर्ट AP कहते हैं उसको। आज हम करने वाले हैं उसकी exercise 5.3 का क्वेश्चन नंबर वन। ये एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस एक्सरसाइज में जो फॉर्मूला लगने वाला है वो ये वाला है, S N equal to N by two two A plus N minus one D. आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूं कि ये फॉर्मूला कैसे आया था। यहां पर मैं आपको ये बता दूं कि इस एस एन का मतलब क्या है। एस एन का मतलब है एन पदों के योग, एन पदों का योग। एस एन का मतलब एन पदों का योग। एन है कुल पद, ए होता है प्रथम पद और डी होता है सार्व अंतर। इसको प्रूफ कैसे करते हैं वो बता चुका हूं। इसके अलावा इस एक्सरसाइज में जो एक और फॉर्मूला यूज होगा जो हम 5.2 एक्सरसाइज में पढ़ चुके हैं वो है ए एन, जो होता है A plus N minus one D. ये होता है nth पद, किसी AP के nth पद अगर आप निकालना, मतलब दसवें पद में कौन संख्या है वो निकालनी है तो ये वाला फॉर्मूला, बीसवें पद में कौन संख्या रखी हुई है वो निकालना है तो ये वाला फॉर्मूला, तीसवें पद में कौन संख्या है या सौवें पदों में कौन सी संख्या बैठी हुई है तभी हम ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे। तो इस एक्सरसाइज में हम इन दोनों फॉर्मूले का यूज करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने है, निम्नलिखित समांतर श्रेणियों का योग ज्ञात करना है। तो आप देख सकते हैं जो पहला क्वेश्चन है उसमें आपको जो समांतर श्रेणी दे रखी है वो दे रखी है दो सात बारह, ऐसे कुल दस पदों तक ज्ञात करना है। ठीक है, ये हमें क्वेश्चन दे रखा है, दस पदों तक का योग ज्ञात करना है। तो ये पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद, ऐसे करते करते दस पदों तक, है ना। तो क्या क्या चीज आपको पता होनी चाहिए पहले तो। अब इस चैप्टर में ए आपको पता होना चाहिए, ए तो आपको AP से ही मिल जाता है, समांतर श्रेणी से मिल जाता है, पहला पद ही आपका ए माना जाता है। डी जिसको कि हम सार्व अंतर कहते हैं, ये जो डी है ये कैसे निकालते हैं हम, इसमें से इसको माइनस करके, मतलब सेवन में से अगर हम टू माइनस कर दें तो वो डी आता है जिसको सार्व अंतर कहते हैं। डी इसको इससे माइनस करके भी निकाल सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना दूसरे में से पहले पद को माइनस करना है आपने। तो हमारे पास सात में से दो माइनस करने पर कितना आ गया, पांच। ठीक है, क्योंकि दस पद कहा है तो इसका मतलब एन आपके पास दस है। ठीक है, निकालने के लिए कहा है योग, योग निकालने के लिए कहा है, तो इसका मतलब अभी तक पिछले एक्सरसाइज में हम एन अगर टेन दे रखा होता तो ए टेन निकालते थे, यहां दस पदों तक का योग ज्ञात करना है तो मतलब आपको एस टेन ज्ञात करना है, ये ध्यान रखना। अगर बीस पदों का योग ज्ञात करना है तो इसका मतलब एस ट्वेंटी निकालना है आपने। अब हम इसको सॉल्व करते हैं, तो जो एस टेन है उसका फॉर्मूला हम डालेंगे, एस टेन का फॉर्मूला। ठीक है, तो आप पहले ये देखो कि हमारे पास एस एन का फॉर्मूला ये है। ठीक है, यहां पर एक बार लिख देता हूं मैं, एस एन का हमारे पास फॉर्मूला क्या है, S N equal to N by two Two A plus N minus one D, ये हमारे पास एस एन का फॉर्मूला है। अब जब मैं एस टेन निकालना चाह रहा हूं, इसका मतलब यहां पर भी टेन रखोगे आप, यहां पर भी टेन रखोगे, तो रखता हूं, तो यहां टेन रखा तो हो गया एस टेन, यहां टेन रखा तो हो गया ten by two multiply two A, तो ए की जगह हमारे पास क्या माना जाएगा, टू प्लस इस एन की जगह कितना रखना है पहले बता दिया, टेन माइनस वन, ये है डी, इसकी जगह रखना है हमें फाइव। अब सिर्फ इसको सॉल्व करना है। दस को दो से भाग किया तो कितना आया पांच, दो को दो से मल्टीप्लाई किया तो कितना आया चार, दस माइनस एक होता है नौ, उस नौ को इस पांच से गुणा किया तो कितना आ गया पैंतालीस। ठीक है, अब ये हो गया मेरे पास पांच गुणा चार को पैंतालीस से गुणा कर लो, ये आ गया फोर्टी नाइन। ठीक है, और टू फोर्टी फाइव हमारा आंसर आ रहा है। ठीक है, तो ये हमारे पास पहले क्वेश्चन का पहला पार्ट कंप्लीट होता है। अब हम देखते हैं हमारा सेकंड क्वेश्चन क्या है। सेकंड क्वेश्चन ये रहा, इसमें minus thirty seven, minus thirty three, minus twenty nine ऐसे करते करते बारह पदों तक का योग ज्ञात करने के लिए कहा है। तो आपको पहले ही बता देना चाहूंगा कि ए किसको कहेंगे यहां पर, ये आपका ए होगा, याद रखें प्रथम पद ए माइनस थर्टी सेवन हो गया। डी हम कैसे निकालते हैं, माइनस थर्टी थ्री को पहले लिखेंगे हम, ये लिख दिया माइनस थर्टी थ्री, फिर लगाएंगे माइनस, अब पहले पद को लिखेंगे जो कि है माइनस थर्टी सेवन, यहां लिखा हमने माइनस थर्टी सेवन। ठीक है, अब equal to minus thirty three तो एज it is लिख दिया, माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, और ये हो गया थर्टी सेवन। ठीक हो गया, इसको सॉल्व करेंगे तो शायद आ जाएगा ये हमारा आंसर फोर। ठीक है, आपको कितने पदों का योग ज्ञात करना है, बारह पदों का ना, इसका मतलब एन दे रखा है आपको ट्वेल्व, एन दे दिया ट्वेल्व। आपको निकालना है बारह पदों तक का सम योग, तो निकालना क्या है, योग ज्ञात करना है ना बारह पदों तक, तो मतलब आपको एस ट्वेल्व निकालने के लिए कहा है यहां पर। ठीक है, और अगर दस पदों का योग ज्ञात करने के लिए कहा होता तो एस टेन निकालना होता, सौ पदों का योग ज्ञात करने के लिए कहा होता तो एस हंड्रेड ज्ञात करना होता। इसको आप ऐसे समझें। अब अगर आपको एस ट्वेल्व निकालना है तो पहले आपको एस एन का फॉर्मूला पता होना चाहिए, जो कि होता है N by two two A plus N minus one D. अब हमें जो जो चीज पता है इस फॉर्मूले में वो वो चीज रखते हैं। यहां पर हम रखेंगे ट्वेल्व तो हो जाएगा एस ट्वेल्व, यहां पर भी रखेंगे ट्वेल्व हो जाएगा ट्वेल्व बाई टू। ठीक है, मल्टीप्लाई यहाँ पर रखेंगे हम माइनस थर्टी सेवन तो हो जाएगा two multiply minus thirty seven plus यहाँ रखेंगे हम ट्वेल्व ट्वेल्व माइनस वन और डी की जगह रखेंगे हम फोर। अब इसको सॉल्व करते हैं। ट्वेल्व को टू से डिवाइड कर देंगे तो आंसर आएगा सिक्स मल्टीप्लाई। अब ये थर्टी सेवन को हमें टू से मल्टीप्लाई करना है तो ये आ जाएगा minus seventy four plus twelve minus one होता है इलेवन, इलेवन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा फोर्टी फोर, यहाँ तक हमारे पास आ गया। तो ये हो गया six multiply minus seventy four plus forty four, तो ये हो जाएगा हमारे पास माइनस थर्टी। अब सिक्स को माइनस थर्टी से अगर हम मल्टीप्लाई कर दें तो ये आएगा माइनस वन एटी। तो ये हमारे पास बी क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अब हम देखेंगे हमारा सी पार्ट। जो सी पार्ट है वो ये है आपके पास 0.6, 1.7, 2.8 ऐसे करते करते 100 पदों तक। क्या क्या चीज हमें दे रखी है? हमें ए दे रखा है जो कि 0.6 है, डी जिसको सार्व अंतर कहते हैं वो कैसे निकालते हैं, दूसरे पद को पहले लिखेंगे माइनस, फिर लिखेंगे पहला पद, इन दोनों को माइनस करेंगे तो आंसर आएगा 1.1। आपको 100 पदों तक कहा है ना, योग ज्ञात करना है, मतलब एन आपको दे दिया 100 और निकालना है आपको एस हंड्रेड, ठीक है। अब यहां पर हमारे पास पहले एस एन का जो फॉर्मूला होता है वो लिखते हैं। ये होता है N by two two A plus N minus one D. अब जो जो चीज हमें पता है वो वो चीज वहां पर हम रख लेते हैं और देखते हैं क्या आता है हमारे पास। हमें एन पता है तो एन की जगह हम रखेंगे हंड्रेड, यहां पर भी एन की जगह हम रखेंगे हंड्रेड, तो ये हंड्रेड बाई टू हो जाता है। मल्टीप्लाई यहां पर टू मल्टीप्लाई ए, ए हमारे पास है जीरो पॉइंट सिक्स, एन की जगह हम रखेंगे हंड्रेड माइनस वन और डी की जगह रखेंगे हम वन पॉइंट वन। हंड्रेड को टू से डिवाइड कर देंगे तो ये आएगा फिफ्टी, ठीक है। टू को जीरो पॉइंट सिक्स से मल्टीप्लाई करने पे आंसर आएगा वन पॉइंट टू, ये खुद करके देख सकते हैं आप। हंड्रेड माइनस वन होता है आपका नाइन्टी नाइन, तो नाइन्टी नाइन को आपको वन पॉइंट वन से मल्टीप्लाई करना है, तो ये होता है हमारे पास। तो फिफ्टी को हमने ऐसे ही लिख दिया, मल्टीप्लाई ये हमारे पास 1.2 है और प्लस अगर 99 को 1.1 से हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर 108.9 आ जाता है।
अब हम इसके बाद हमें क्या करना है, 50 मल्टीप्लाई हम इन दोनों को क्या करते हैं, ऐड करते हैं। तो कितना आएगा हमारे पास, ये आएगा nine ten eleven eight nine ten one one, ये शायद कुछ इतना आ जाएगा हमारे पास। अब अगर हम इसको इससे मल्टीप्लाई कर लें तो ये कुछ इतना आएगा हमारे पास, ये हमारे पास आएगा 5505, ये हमारा आंसर हो गया। जो डी पार्ट है उसको भी आपको इसी तरीके से करना है। तीन पार्ट्स मैंने आपको करके दिखा दिए। D part you can do yourself. तो इस तरह से ये वीडियो यहाँ पर फिनिश होती है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को दूसरे के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.